5, 4, 3, 2, 1, launch. जो सपना था वो अब अंतरिक्ष में सच बनकर उड़ रहा है। जो पहले अधूरा रह गया था वो इस बार पूरा होकर रहेगा। Welcome, मैं वर्णिका तिवारी, इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। ISRO का पिछला मून मिशन चंद्रयान-2 जो आखिरी दौर में फेल हो गया था, मगर फिर भी भारत ने हार नहीं मानी और ISRO ने एक और मून मिशन चंद्रयान-3 को आज ही लॉन्च किया। ये वो मिशन है जिसके लॉन्च के साथ भारत एक बार फिर चांद की सतह पर पहुंचेगा और जो पहले अधूरा रह गया था उसे अब पूरा करेगा। इसी chandrayaan 3 की सफलता के लिए उज्जैन में भी अनुष्ठान अभिषेक किए जा रहे हैं। यहाँ सांदीपनि आश्रम स्थित श्री कुंडेश्वर महादेव मंदिर में शुक्रवार को विशेष पूजा की गई। शिवलिंग का अभिषेक कर चंद्रयान की बिना विघ्न लैंडिंग के लिए मंत्रों का जाप भी किया गया है। पंडित शैलेश व्यास ने बताया कि मंदिर में चंद्रयान के मॉडल को रखकर पूजन किया गया। लैंडिंग की उल्टी गिनती शुरू होने के बाद विक्रम लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग के लिए प्रार्थना भी की गई। वहीं आपको बता दें कि ISRO chief doctor S Somanath 24 मई को उज्जैन आए थे। उन्होंने महाकालेश्वर के साथ साथ और भी मंदिरों के दर्शन किए थे। वो श्री कुंडेश्वर महादेव मंदिर भी पहुंचे थे। 12 ज्योतिर्लिंग में से एक भगवान महाकालेश्वर को तीनों लोकों का स्वामी माना जाता है। उन्हें पाताल, धरती और आकाश में सर्वप्रथम और सर्वपूज्य कहा गया है। यही कारण है कि ISRO प्रमुख ने महाकाल मंदिर में chandrayaan 3 की सफलता के लिए कामना की थी। करीब 4 साल बाद ISRO ने आज अपने अधूरे काम को पूरा किया है। आज दोपहर 2:30 पर chandrayaan 3 को लॉन्च कर दिया गया है। जैसे ही ये चांद की सतह पर पहुंचेगा, लैंडर और रोवर चांद के एक दिन यानी धरती के 14 दिन के लिए एक्टिवेट हो जाएंगे। ISRO ने chandrayaan 3 को कई तरह के टेस्ट से गुजारा है ताकि चंद्रयान 2 जैसी चूक ना होने पाए। अगर इस बार भारत को इस मिशन में सफलता हासिल हो गई तो वाकई ये हमारे देश के लिए काफी गर्व की बात होगी। और चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग में सफलता मिलते ही अमेरिका, रूस और चीन के बाद भारत ऐसा करने वाला चौथा देश बन जाएगा। हाल के सालों में ISRO ने दुनिया की लीडिंग स्पेस एजेंसी के रूप में अपना नाम कमाया है और अगर ISRO का ये मिशन सफल होता है तो दुनिया में उसकी साख और मजबूत होगी और ये हमारे भारत के लिए बेहद गर्व की बात होगी। फिलहाल के लिए बस इतना ही। मुझे यानी पर्णिका तिवारी को दीजिए इजाजत। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से रूबरू होने के लिए जुड़े रहें इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। Thank you.